सिम्रं अर्थात इस्मरं, अर्थात ध्यान, अर्थात याद, सिम्रं जरूरी क्यों है, सिम्रं को भक्ति का आधार, अर्थात नीब क्यों कहा गया है, आजके वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे, YouTube चैनल यही है सच में, आप सुन रहे हैं नरेश को स्वागत है आपका इस वीडियो में 84 लाख योनियों में मनुस्य योनी को सर्वस्रेष्ट माना जाता है लख 84 योनी में मानस देहे परधान और इस योनी को सर्वस्रेष्ट इसलिए माना जाता है क्योंकि यही वह योनी है जिसमें आत्मा का परमात्मा से मिलन संभब हो सकता है भई प्रापत मानुस देहुरिया गोबिंद मिलन की ये तेरी बरिया परमात्मा से मिलते ही आत्मा की जनम जन्मों की भटकन समाप्त हो जाती है परंतु याद रहे अभी भी अर्थात परमात्मा से मिलने के उपरांत भी उस छण भी बहे शरीर के बंधन में तो है और शरीर को इस शरीर को चारो तरप से माया में संसार ने घेर रखा है माया जो भटकाती है कबीर साहब कहते हैं माया महा ठगनी हम जानी माया हमेशा ही मन को भटकाती है इसका काम ही जीव को अपने जाल में फसा कर प्रभू की भक्ती से दूर करना है माया के प्रभाब में फसा जीव माया के जाल में फसा जीव परमात्मा से मिलने के उपरांत भी माया के बंधन से मुक्त नहीं हो पाता और मोक्ष के लिए माया के बंधन से मुक्त होना सबसे अधिक जरूरी है चारो तरफ माया ही माया है आगे पीछे दाएं बाएं उपर निचे हर तरफ माया ही माया है परन्तु फिर भी मुक्ति के लिए मुक्ष के लिए इसके बंधन से इसके प्रभाब से मुक्त होना जरूरी है होना पड़ेगा बिलकुल इस तरह से जैसे कमल जल में रहता हुआ भी जल के प्रभाब से मुक्त होता है जग माही ऐसे रहो जो अंबुज जल माही रहे नीर के आसरे पे जल छूहत नाही परνतु सवाल है कि यह होगा कैसे हमारे तो चारो तरफ हर छण हर पल माया ही माया है चारों तरफ से हम सबको माया ने घेर रखा है हम इसके प्रभाब से इसके बंधन से आखिर मुक्त कैसे हो सकते हैं कहा तो है कमल की तरह से और इसे मुक्त करने की ओशदी है इस रोग को मिटाने की ओशदी है सिमरन, सिमरन मुक्त करेगा हमें माया के प्रभाव से सिम्रन से आत्मा को बल मिलता है सिम्रन से आत्मा की बास्तुविक शक्ती जग्रत होती है सिम्रन से आत्मा की निकटता परमात्मा से बढ़ती है जितनी अधिक हम सिम्रन करते हैं उतनी अधिक परमात्म से नजदीकियत हमारी बढ़ती है याद रहे शिमरन में जितनी अधिक निरंतरता होगी उतनी अधिक प्रभु के पिरती निकटता हमारी बढ़ेगी और जितना अधिक हम प्रभु के नजदीक रहेंगे न निकट रहेंगे न उतना ही अधिक हमारा प् एक ब्रह्म ज्यानी महात्मा का विश्वास उसकी इस्थिरता परमात्मा में निरंतर बढ़ाता है सिम्रन का सीधा समंद्ध भक्ति से हैं दूसरे सब्दों में सिम्रन ही भक्ति है और भक्ति में असीम शक्ति होती है और आप जानते ही है कि इस असीम शक्ति का स्रोत है सिम्र सिम्रन प्रार्थना है प्रार्थना जब आप या हम अपने या किसी अन्य के संकटों को दूर कराने के लिए दुखों को दूर कराने के लिए बिगड़े कामों को बनाने के लिए प्रभू से प्रार्थना करते हैं तो वो प्रार्थना वो प्रार्थना सिम्रन ही तो है और इ आपने एक बार नहीं बार बार देखा है अनेकों बार देखा है और यही वो सिम्रन है जिसमें जब निरंतरता होगी हमारी गती बढ़ेगी पल पल छण छण स्वास स्वास में हमें सिम्रन करना आ जाएगा तो तब जब हम इस शरीर को छोड़कर इससे बाहर निकलंगे तो इस निकट खड़े परमात्मा का प्रत्यक्षी करन कराएगा इसके दर्शन कराएगा और इस शरीर से निकल कर हम इस ब्रह्म में इस मौक्ष में पहुँचकर आनंद के पात्र बन जाएगे इस्थिर हो जाएगे इसलिए हमें सिम्रन को बढ़ाना होगा मौक्ष प्राप्त करना है तो सिम्रन को बढ़ाना पड़ेगा परमात्मा से नजदीकियत बढ़ानी है तो सिम्रन को बढ़ाना ही होगा सुख प्राप्त करना है तो सिमरन को बढ़ाना ही होगा कश्टों से छुटकारा प्राप्त करना है तो सिमरन को बढ़ाना ही होगा सफलता चाहिए प्रेम चाहिए घर परिबार में और खुद में शांती चाहिए तो सिमरन को बढ़ाना पड़ेगा इसलिए बढ़ाओ सिमरन को निरंतर बढ़ाने का अभ्यास करो और अंत में और जीते जी दोनों समय इस शरीर से निकलने के बाद और इस शरीर के जीते जी भी मौक्स का आनंद लेना है तो सिम्रन को बढ़ाना ही पड़ेगा, बढ़ाना ही पड़ेगा, बढ़ाना ही पड़ेगा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलना है इसे सब्सक्राइब के साथ जैहिंद, नमस्कार और प्यारभरी धन्नकर